Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Reliance Industries लिमिटेड के एनालिसिस करेंगे एंड इस एनालिसिस में हम लोग देखेंगे कल के दिन में 10 नवंबर को किस तरीके से अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स एंड टारगेट दिखा सकता है और इसका प्राइस एक्शन पैटर्न कैसा रह सकता है। तो हमने जैसा यहाँ पे कल डिस्कस किया था, ठीक है, कल हमने क्या डिस्कस किया था कि ये पाँच छः दिनों से कहीं भी किसी भी और मोमेंटम नहीं किया है और ऊपर की ओर या फिर नीचे की ओर मोमेंटम करता है तो एक मोमेंटम मिल सकता है और एक अच्छा कैंडल मिल सकता है। प्लस ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी इसकी ज़्यादा है, हमने यहाँ पे ये डिस्कस किया था। लेकिन हमने ये भी साथ में बोला था कि अगर ये नीचे की ओर ब्रेकडाउन करता है तो ब्रेकडाउन करते ही एक मोमेंटम मिल सकता है, क्योंकि लास्टली पाँच छः दिन से कहीं भी और मोमेंटम नहीं किया है। अभी अगर इसको एक बार वीकली टाइम फ्रेम पे हम जाके देखेंगे तो वीकली टाइम फ्रेम पे मैं एक बात कर रहा था आपसे कि यहाँ पे अगर हम लोग को डब्लू टाइप पैटर्न मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात होगी, ठीक है। तो इस तरीके से ये ऊपर की ओर गया है, अब ये नीचे की ओर आ रहा है। तो इस वीक में इस तरीके से अगर नीचे बना के उसके बाद इन लेवल्स को निकालता है तो ये बाइंग लेवल बहुत ही अच्छे होंगे, शानदार बाइंग लेवल्स होंगे और ये इनके नीचे हम लोग ऐसा लगा के प्लान कर सकते हैं। याद रखिएगा वीकली टाइम फ्रेम पे प्लान कर रहे हैं तो हमारा एसएल बड़ा हो जाता है एंड उसके हिसाब से हमारा जो टारगेट होता है वो भी कहीं ना कहीं अच्छा खासा बड़ा हो जाता है। तो टाइम ज़्यादा हम लोगों के पास रहता है, हम लोगों को ज़्यादा इसको ट्रैक नहीं करना पड़ता है, ऐसा लगा के और टारगेट लगा के हम लोग यहाँ पे छोड़ सकते हैं। दोनों में से एक से तो हिट होगा एंड ज़्यादा प्रॉबिलिटी किसकी हिट होने की होती है, टारगेट के, बिकॉज हम लोग क्या है बुलिश मोमेंटम देखने के बाद मोमेंटम बाई करने जा रहे हैं। प्लस यहाँ पे देख लिया सेलर्स ने यहाँ पे दो बार ट्राई किया और सेलर्स दो बार फेल होके फिर से ऊपर की ओर निकल रहे हैं, मतलब यहाँ पे ज़्यादा चांसेस है ये ऊपर की ओर जाए। अभी यहाँ पे क्या है, अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे आ, बहुत ही ज़्यादा कहीं पे स्पेस नहीं है। ये जिस जोन में ट्रेड कर रहा है ये हंड्रेड रुपीज़ का जोन है और ये ऑलरेडी ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का भी शेयर है, तो हंड्रेड रुपीज़ का जोन बहुत ज़्यादा बड़ा इसके लिए नहीं है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा मोमेंटम, इसके अंदर बहुत ज़्यादा मोमेंटम हम लोग को नहीं देखने को मिलेगा। जब ये इससे ऊपर या नीचे की ओर निकलेगा तभी हम लोग को एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिलेगा। अभी इसके अंदर क्या होगा उसके लिए अभी हम लोग देखेंगे फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे, वन डे टाइम फ्रेम पे। लेकिन अगर मान लेते हैं कि इस वीक की क्लोजिंग, इस वीक की क्लोजिंग अगर हमें नीचे की ओर कहीं ना कहीं 2250 के आसपास मिलती है तो ये यहाँ पे एक थोड़ा सा नेगेटिव सिनेरियो क्रिएट कर देगा और उस केस में हो सकता है चांसेस कम होंगे कि ये एक बार रीटेस्ट करने के बाद ऊपर की ओर निकल जाए, ठीक है। लेकिन उसके चांसेस यहाँ पे कम होंगे। तो हम लोग क्या करेंगे उस सिनारियो में क्या होंगे, जब तक ये इस लेवल को, इन लेवल्स को नहीं निकालेगा, इस जोन को नहीं ऊपर की ओर ब्रेक करेगा, तब तक कुछ भी बाई करने का प्लानिंग नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो भी एक्शन होगा उसे बनने देंगे, लेकिन जब बाइंग तभी करेंगे जब ये इस जोन के बाहर निकलेगा तब, राइट। तो उस केस में हम ऐसा प्लानिंग करके चल सकते हैं।
अभी वन डे टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग इसको देखेंगे तो वन डे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे आज ओपनिंग के बाद सीधे नीचे चला गया और हमारे जो लेवल्स थे ऊपर के उसको टच नहीं किया। नीचे के जो हमने यहाँ पे लेवल्स डिस्कस किए थे 2320 और इनको ब्रेक करते ही ये लगभग लगभग 2310 एंड 2300 के आसपास जा सकता है। तो देखेंगे कि कहीं ना कहीं इन्हीं लेवल्स ही ऊपर की ओर जाने की कोशिश किया है। अब यहाँ पे लास्ट स्विंग है हमारे पास, पहला यहाँ पे नेगेटिव कैंडल है। कल ओपनिंग होती है और उसके बाद इसको ब्रेक करता है तो नीचे देखिए, नीचे ये वाला जो लेवल है, ठीक है, 2300 के जस्ट ऊपर वाला लेवल, जस्ट पास वाला लेवल, ये एक सपोर्ट का काम कर सकता है फर्स्ट पॉइंट। सेकंड जो सपोर्ट का पॉइंट काम कर सकता है इन दोनों कैंडल का जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग है, मतलब 2295 90 के आसपास का लेवल। तो इस लेवल के आसपास फिर से हमें क्या मिलेगा, एक सपोर्ट मिल सकता है। तो ये लेवल अभी ये जोन इंपॉर्टेंट हो गया है। उस आ, तरीके से अगर हम लोग देखने जाएंगे तो ये एक सपोर्ट जोन है जो कि अभी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अभी हम लोग क्या करते हैं, ऊपर की ओर बात करेंगे तो ऊपर की ओर भी मोमेंटम कब हो सकता है, अगर नेगेटिव कैंडल कुछ बना है, ठीक है, तो ऊपर की ओर मोमेंटम होने के दो चांसेस है। एक तो यहाँ पे गैप अप ओपन हो जाए एंड उसके बाद इसको ब्रेकआउट दे दे, तो ये जो भी आज सेल किए हैं, जो लोग भी यहाँ पे प्लानिंग कर रहे थे सेल करने का, उनका ऐसा हिट होगा और ये तेज़ी से ऊपर की ओर निकल जाएगा, फर्स्ट सिनारियो। सेकंड सिनारियो में क्या हो सकता है, कोई पास का इंपॉर्टेंट सपोर्ट हिट करे और यहाँ पे ओपनिंग होने के बाद ये इस तरीके का कुछ कैंडल बना दे। तो ऐसा दो ही सिनारियो यहाँ पे पॉसिबल नज़र आ रहा है। लेकिन चूंकि ये पूरा का पूरा एक साइडवेज जैसा यहाँ पे पूरा सिनारियो बन रखा है किसी, क्योंकि फिर से इसी जोन में आ रहा है, चार पाँच दिन से मोमेंटम नहीं किया है, नीचे सपोर्ट है, ठीक है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कहीं पे मोमेंटम एक्सपेक्टेड नहीं है अभी। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं। देखिए फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे हम देखेंगे तो फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में आज अगर यहाँ पे एक नेगेटिव कैंडल, पहले ही नेगेटिव कैंडल बनाने के बाद प्राइस एक्शन पूरा का पूरा नीचे की ओर बनाया। ये सपोर्ट था, हमने पहले ही डिस्कस कर रखा था twenty three hundred twenty. Last swing हमारे पास ये है, ब्रेक करने आया तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम आया था, तो यहाँ पे क्या हुआ, सपोर्ट लिया इसने और फिर से नीचे की ओर आ गया। अभी अगर अभी इसे देखेंगे तो अभी यहाँ पे जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट तुरंत इमीडिएट स्विंग है वो लगभग लगभग 2290 के आसपास है एंड उसके बाद का जो स्विंग है 2280 के आसपास है। तो अगर ये आज का अपना स्विंग यहाँ पर ब्रेक करता है तो सबसे पहले तो 2300 एक राउंड लेवल है, ये राउंड लेवल, एंड सेकेंडली उसके बाद 2290 को जाके टच करेगा। जैसा मैं बता रहा था 2290 के आसपास फिर से ऐसे जैसे 15 मिनट पे यहाँ पे सपोर्ट लिया, ऐसे सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा एंड उसके बाद अगर ब्रेक करता है तो सीधे कहीं ना कहीं 2280 के आसपास आने की कोशिश करेगा एंड फिर हो सकता है ये ऊपर क्यों मोमेंटम करे, क्योंकि ये ये वाला जो ऊपर वाला चैनल है, देखिए ये वन चैनल हो गया, ये उसका सेकेंड पार्ट हो गया। तो अगर यहाँ से आता है तो यहाँ से एक बाउंस बैक देने की कोशिश करेगा और इस जोन से अगर निकल जाता है तो ये फिर से वीकली टाइम फ्रेम पे भी अच्छा पैटर्न बन जाएगा, डेली टाइम फ्रेम पे भी अच्छा पैटर्न बन जाएगा और ये बुलिश हो जाएगा। अदरवाइज अगर यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के इसको ब्रेक करता है तो हम लोग नीचे के लेवल्स देख सकते हैं। तो कल के लिए हम लोगों को रेडी रहना चाहिए, जैसा कि नीचे के लेवल्स मैंने बताया, और ऊपर के लेवल्स के लिए अभी हम लोग को लगभग लगभग twenty three hundred forty two forty three का एक बार ब्रेकआउट हो देने जाना चाहिए एंड उसके बाद हम लोग ऊपर की ओर कुछ प्लान करेंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं आप। पसंद आई होगी तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई भी डिसीजन लेने के पहले एक बार खुद की एनालिसिस ज़रूर करें, उससे आपकी एनालिसिस भी अच्छी होगी एंड जो भी रिस्क होगा आपको पता चलेगा। Thank you for watching this video.